नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो आज हम एक समान अध्ययन का पेपर लेकर आए हैं जो BEO यानी खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम हुआ था 16 अगस्त 2020 को, और यह परीक्षा कराया गया था लोक सेवा आयोग प्रयागराज द्वारा। तो ये पेपर है जो आगामी एग्जाम्स जैसे होने वाले हैं, आर ओ आर ओ 2016 की जो 13 सितंबर को, इसके बाद पीसीएस प्री होने वाला है, तो उसके लिए इसमें से दो तीन क्वेश्चन हालांकि रिपीट करता है, तो दो तीन क्वेश्चन आपको मिल सकता है। और इस टाइप से क्वेश्चन आ रहा है, इसको आप देख लीजिए किस पैटर्न पर यह क्वेश्चन आ रहा है। पिछले बार से हट कर यह क्वेश्चन बनाया गया है और इसमें आपको जब तक स्पष्ट रूप से नॉलेज नहीं रहेगा तब तक आप जो इसमें सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस टाइप का पेपर आया था, कैसे आया था। तो इसमें वन लाइन वाला बहुत कम क्वेश्चन है, ज़्यादातर कथन या दो विकल्पों वाला ऑप्शन इसमें ज़्यादा आया हुआ क्वेश्चन, यानी कि कह सकते हैं एक प्रकार से यूपीएससी के पैटर्न पर आया हुआ है पेपर। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन में भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य, पाँच ट्रिलियन डॉलर के अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को कब तक प्राप्त कर लेगा? तो कब तक प्राप्त कर लेगा भारत? तो ये प्राप्त करेगा 2024 तक। आंसर इसका हो जाएगा बी, 2024 तक। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पंद्रहवें वित्त आयोग के संबंध में सही नहीं है? तो ये सही नहीं, इसका आंसर होगा ए, यानी भारत सरकार द्वारा पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन 27 नवंबर 2017 किया गया, ये सही नहीं है, इसका आंसर ए होगा। अब देखिए यहाँ पर ट्रिक लगाया गया डी, हालांकि ट्रिक ये डी गलत है क्योंकि जिस भी छात्र का ये बुकलेट है वहां पर उन्होंने जो है डी ट्रिक लगाया जो गलत है। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, निम्नलिखित पल्लव शासकों का नाम उसके राज्यकाल की दृष्टि से रखते हुए सही कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका भी आंसर हो जाएगा ए, ए आंसर होगा, यानी सबसे पहले महेंद्र वर्मन प्रथम, इसके बाद नरसिंह वर्मन प्रथम, इसके बाद परमेश्वर वर्मन प्रथम, उसके बाद नंदी वर्मन। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर ए होगा, सुमेलित करने के लिए इसको मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, देखिए इसका आंसर हो जाएगा सी, तहजीब उल अखलाक, मोहम्मद अली जिन्ना का ये नहीं है, तो सी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह है, अगरिया बैगा तथा भुइयां अनुसूचित जनजातियां उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में मुख्यतः निवास करती है। तो ये कहाँ पर निवास करती है? तो ये निवास करती है सोनभद्र में। आंसर होगा इसका सी, सोनभद्र। क्वेश्चन नंबर सात है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। सात का आंसर हो जाएगा ए, ए इसमें सही सुमेलित है, इसको मिला लीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर आठ है, आठ का सही आंसर होगा इसमें ए, ये भी सुमेलित करने वाला है। क्वेश्चन नंबर नौ है, कथन और कारण से। कथन दिया है आर्य समाज आंदोलन ने हिंदुओं में आत्मसात विश्वास और आत्मनिर्भरता प्रदान किया। कारण दिया है आर्य समाज आंदोलन में श्वेत जाति की श्रेष्ठता विश्वास की जड़ों को कमजोर किया। अब देखिए इसमें जो है ए आर तो दोनों सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर दस है, लाला लाजपत राय के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला दिया है प्रारंभ में वे असहयोग नीति के पक्ष में थे परंतु बाद में वे गांधी के पक्ष में हो गए। और दूसरा दिया है स्वराज पार्टी के गठन, गठन में लाला लाजपत राय भी शामिल हुए। तो इसमें केवल एक सही है इसमें, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, केवल एक सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, विलय का सिद्धांत के तहत निम्नलिखित राज्यों के विलय पर विचार कीजिए और उन्हें क्रमानुसार जो है व्यवस्थित कीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, इसमें करेक्ट आंसर है इनका जो लगाए हैं, सी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, गन्ने के उचित मूल्य और पारिश्रमिक मूल्य एफ आर पी निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अनुमोदित करता है? तो ये संगठन अनुमोदित करता है, इसका आंसर होगा ए, आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सूरजमुखी का तेल, सूरजमुखी का तेल जो है एक अच्छी गुणवत्ता का खाद्य तेल है। कारण है इसमें असंतृप्त वसा अम्लों की मात्रा अधिक मात्रा पाई जाती है। देखिए इसमें ए तो गलत है लेकिन आर सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ए सही है परंतु आर गलत है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा पांच सितंबर 2019 को घोषित नीति रेपो दर की रिवर्स रेपो दर क्रमशः थे, तो रिवर्स रेपो दर क्रमशः थे पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत से चार दशमलव नौ प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। अब देखिए इसमें आंसर हो जाएगा सी आपका एक और तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सॉफ्टवेयर एवं बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग उद्योगों का सबसे बड़ा केंद्र उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित शहरों में से स्थित है, तो किस शहर में स्थित है? तो ये है नोएडा में। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें अन्ना प्रथम उस क्षेत्र की कृषि वानिकी के विकास के अभिशाप है? तो ये है उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ये सुमेलित नहीं है पूछा है, तो इसका आंसर होगा सी, चित्रकूट लकड़ी के खिलौने, ये सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से कौन फास्फेटिक उर्वरक है? तो इसमें फास्फेटिक उर्वरक होगा आपका राइजोबियम, आंसर होगा ए राइजोबियम। क्वेश्चन नंबर बीस है, सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं, इसका आंसर होगा सी, सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसका आंसर नहीं मिला अभी तक स्पष्ट रूप से, तो इसको छोड़ दीजिए क्वेश्चन मार्क लगाकर। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं, स्वच्छ भारत मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन जो है सत्य है? तो इसमें आंसर होगा सी, दोनों सही है। इसमें स्वच्छ भारत मिशन संपूर्ण समुदाय के सामूहिक व्यवहार परिवर्तन पर केंद्रित है। दूसरा, अधिकांश लोगों के लिए खुले शौच करना, उसमें नियमित प्रातःकाल भ्रमण, फसलों की देखभाल और सामाजिकता का हिस्सा है। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका सी, दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 23 है, ग्रीन पीस के संदर्भ में कथनों में कौन सा कथन सही है? तो इसमें कौन सा कथन सही है? तो इसमें भी एक और दो दोनों सही है ग्रीन पीस के बारे में। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, ग्रीन पीस इंडिया द्वारा जनवरी 2020 में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में दो सौ सत्तासी नगरों में से निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक प्रदूषित नगर है? तो सर्वाधिक प्रदूषित नगर है वह है झरिया। आंसर हो जाएगा बी, झरिया। क्वेश्चन नंबर 25 है, बिम्स्टेक देशों के लिए जलवायु स्मार्ट खेती प्रणाली विषय पर 11 से 13 सितंबर 2019 को संपन्न हुई तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, केवल दूसरा इसमें कथन सही है। इस कमेटी का मुख्य उद्देश्य क्या था संगोष्ठी का? तो इसका मुख्य उद्देश्य था पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से जलवायु परिवर्तन के साथ अधिक लचीलापन के लिए उष्णकटिबंधीय छोटे जोत धारक कृषि प्रणाली में सुधार करने हेतु अनुभवों को साझा करना। क्वेश्चन नंबर 26 है, सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं। देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, सी इसमें सही मिलाया गया, इसको मिला लीजिएगा। नगर और नदियां दिया है, कौन से नदियां पर नगर बसा है। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जापान के चार प्रमुख द्वीपों का उत्तर से दक्षिण तक सही क्रम को प्रदर्शित करता है? तो उत्तर से दक्षिण को सही क्रम प्रदर्शित करता है, वो आंसर इसका होगा डी। आंसर होगा 27 का D answer, Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. Question number 28 है, कथन और कारण से कथन दिया है, विश्व के अधिकांश उष्ण मरुस्थल 15 से 30 अंश उत्तरी दक्षिणी अक्षांशों के मध्य महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पर स्थित है। कारण दिया है कि व्यापारिक पवनें जैसे जैसे पश्चिम की ओर हो जाती है उसकी नमी और आर्द्रता कमी आती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ए आर दोनों से आर की सही व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर 29 है सुमेलित करने के लिए, तो इसको भी सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर बी होगा, जिन्होंने सही मिलाया है करेक्ट आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर 30 है सुमेलित करने के लिए, तो इसको भी आप लोग सुमेलित कर लीजिए, इसका आंसर होगा ए, ये भी करेक्ट है इनका।
क्वेश्चन नंबर इकतीस है, दो रेलगाड़ियों वाला, तो इसका आंसर देखिए होगा सौ मीटर, यानी बी इसका आंसर होगा। बत्तीस का आंसर होगा बी परसेंट, बीस परसेंट। तैंतीस का आंसर होगा आठ हजार। इसके बाद देखते हैं चौंतीस, तो चौंतीस का आंसर होगा आपका ए, जीडीपी का तीन दशमलव तीन प्रतिशत। पैंतीस का आंसर देखिए, राज्य के धारणीय लक्ष्य सूचकांक दो हज़ार उन्नीस बीस में शीर्ष पांच राज्यों की सूची में नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात नहीं है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, नीचे दिए गए क्रेडिट रेटिंग एजेंसी पर विचार कीजिए, उन्हें कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो चलिए इसको व्यवस्थित करते हैं। छत्तीस का आंसर हो जाएगा ए, यानी सबसे पहले तीन क्रिसिल, इसके बाद आईसीआरए, उसके बाद जो है C A R E, A answer होगा इसका छत्तीस का। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखते हैं, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का हाल में किए गए एकीकरण का अनेक लाभ लक्षित है। तो अनेक लाभ लक्षित है ये, तो इसमें आंसर आपका डी सही, सभी चारों सही होगा। पैमाने की मितव्ययिता, पूंजी तक आसान आसान पहुंच, व्यापक भौगोलिक क्षेत्र का विस्तार, विश्व स्तरीय आकार के बैंक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, इसमें सहशास्त्री संहिता उपनाम निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का है? तो ये है महाभारत का। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, कार्दमक क्षत्रपों कार्दमक क्षत्रपों निम्नलिखित में से किस धातु के अति दुर्लभ सिक्के प्रचलित किए थे? तो ये किए थे पोटीन के। उनतालीस का आंसर हो जाएगा सी, पोटीन के। क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं, चालीस का आंसर हो जाएगा सी, इसको मिला लीजिएगा, इसका आंसर सी होगा चालीस का। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, निम्नलिखित में से किन दो शासकों के मध्य सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज के पास युद्ध हुए? तो ये दो शासक थे, हुमायूं और शेर शेरशाह और हुमायूं। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से किस कारण से महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ बाईस में असहयोग आंदोलन वापस लिया था? चौरी चौरा में हुई हिंसा के कारण, जो पाँच फरवरी चौरी चौरा में हुआ था हिंसा, कई थाने फूके गए थे, इसके कारण गांधी जी ने जो है असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था चौरी चौरा हिंसा के कारण। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, गदर पार्टी से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं थे? तो ये थे खुदीराम बोस नहीं संबंधित थे। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कुकी विद्रोह, इसका आंसर सी होगा। अठारह सौ पचास, अठारह सौ पचास में हुआ था कुकी विद्रोह, अठारह सौ साठ दिया यहाँ पर, तो ये सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित नेताओं में से किसने कहा था मैं तो एक भारतीय नगाड़ा हूं जिसका अर्थ, जिसका कार्य सोते हुए को जगाना ताकि वे अपनी मातृभूमि के लिए जागे और कार्यरत हो सके? तो ये हैं एनी बेसेंट। पैंतालीस का डी होगा answer Annie Besant. Question number छियालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व तो दलहनी फसलों के में गांठ के लिए आवश्यक है? तो दलहनी फसलों में गांठ के लिए आवश्यक है वह है सिलिकॉन, सिलिकॉन। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, एक किलोग्राम नत्रजन की आपूर्ति के लिए कितनी यूरिया की मात्रा की आवश्यकता होती है? तो ये होती है दो दशमलव दो किग्रा की। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, निम्नलिखित कथन ऊसर मिट्टी के संबंध में है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, ए और दो इसमें दोनों सही है। चूने का प्रयोग उसे सुधारा जा सकता है और इस मिट्टी की पीएच मान सात से अधिक होती है ऊसर के लिए। क्वेश्चन नंबर उनचास है, फॉर्चून इंडिया के सौ कंपनियों के निगमों की सूची के अनुसार 2019 में सबसे बड़ी कंपनी निगम थी, तो सबसे बड़ी कंपनी निगम थी वो है Indian Oil Corporation Limited, A answer होगा इसका। क्वेश्चन नंबर पचास है, उत्तर प्रदेश में पहला तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र निम्नलिखित में से किस बांध पर बना हुआ है? तो ये बना हुआ है रिहंद बांध पर, आंसर होगा डी, रिहंद बांध पर। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से किसमें भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान स्थित है? तो भारतीय दलहन अनुसंधान स्थित है कहाँ पर? कानपुर में। क्वेश्चन नंबर बावन है, तो बावन का देखते हैं, इसका आंसर होगा सी, इसको मिला लीजिएगा, सही मिलाया गया है ये, इसका आंसर सी होगा बावन का। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, इसमें कौन सा आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा बी, यानी सभी एक दो तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर चौवन है, उत्तरी भारतीय शास्त्रीय संगीत का बाइबिल ग्रंथ संबंधित है, ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है नाट्य शास्त्र से, आंसर होगा ए, नाट्य शास्त्र से। क्वेश्चन नंबर पचपन है, कथन दिया अस्पृश्यता संरचनात्मक हिंसा का सबसे खराब स्वरूप है, कारण दिया अस्पृश्यता के चलन का आधार धार्मिक स्वीकृति है। तो इसमें देखिए ए और आर दोनों से आ रहा है कि सही व्याख्या करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ए सही है इसमें पचपन का। अब देखिए कुछ ऐसे इसमें आ गया है, चलिए इसको ऐसे हल कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, निम्नलिखित कथन पर मतलब एक दूसरे कथन दिया है, कथन दिया है इसमें ग्रामीण जनसंख्या में खुले में शौच करना अपने स्वास्थ्य के लिए खतरा नहीं मानती। कारण है कि पवित्रता अपवित्रता से जुड़े सामाजिक सांस्कृतिक मापदंडों ने लोगों को घर में शौचालय निर्माण से रोका है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ए आर दोनों सही, आर ए की सही व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोलकाता के उन चार नवनीकृत विरासत भवनों में शामिल नहीं है जिसने जनवरी 2020 में राष्ट्र को समर्पित किया गया था? उसमें शामिल नहीं है राइटर्स बिल्डिंग। आंसर होगा D, writers building. Question number अंठावन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार जनवरी 2020 में निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में खसरे के सबसे अधिक प्रकोप से प्रभावित था? तो खसरे से सबसे अधिक प्रभावित था वो था कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, अफ्रीका महाद्वीप के निम्नलिखित में से किस देश में भारत ने अपना प्रथम महात्मा गांधी कन्वेंशन सेंटर जनवरी 2020 में खोला? तो ये खोला था कहाँ पर? नाइजर में। आंसर होगा ए, नाइजर में। क्वेश्चन नंबर साठ है, जनवरी 2020 में मिशेल ओबामा को निम्नलिखित में से किस एल्बम हेतु ग्रैमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया था बिकमिंग। आंसर होगा ए, बिकमिंग। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक प्रतिभा प्रतिभा संपन्न सूचकांक 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, यूएसए चार, ये सही सुमेलित नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर बासठ देखते हैं। तीन जनवरी 2020 को दिल्ली में 100 ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड जीतने वाली तेरह वर्षीय लड़की सुचेता सतीश सतीश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें दोनों कथन सही हो, दुबई में रहती है, 120 भाषाओं को में गाना गा सकती है। इसका आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, सन 2020 में काप 26 का आयोजन निम्नलिखित शहरों में किसमें प्रस्तावित है? तो ये प्रस्तावित है कहाँ? ग्लासगो में। आंसर होगा ये ग्लासगो। क्वेश्चन नंबर चौसठ है, बांस एक जादुई घास विषय पर दो दिवसीय कार्यशाला प्रदर्शनी ग्यारह से बारह जनवरी 2020 को भारत के निम्नलिखित नगरों में आयोजित की गई। वह नगर कौन सा है? तो वह है जम्मू। आंसर होगा सी, जम्मू। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, अजरबैजान की राजधानी बाकू निम्नलिखित में से किस सागर के किनारे स्थित है? तो यह सागर किनारे स्थित है कैस्पियन सागर के किनारे। क्वेश्चन नंबर छाछठ है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित कर लीजिए। छाछठ का आंसर होगा ए, ये सही लगाया गया है, इसका आंसर ए सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर ए होगा घास वाला मैदान का। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, ये भी सुमेलित करने के लिए, इसको भी सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर सी है, सही लगाया गया है इसमें। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखते हैं, भारत में लिग्नाइट कोयला का सबसे बड़ा क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? तो वह है नवेली। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन दामोदर नदी की सहायक नदी नहीं है? तो वह है इंद्रावती।
क्वेश्चन नंबर सत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो ये जवाई परियोजना तमिलनाडु ये सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, भारत में उड़ीसा में मैग्नीज का सबसे बड़ा भंडार, ये सही। कौन सा कथन सही है? तो ये कथन सही है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, भारत का लौह अयस्क भंडार निम्नलिखित में से किस शैल समूह से संबंधित है? तो ये समूह से संबंधित है धारवाड़ से। आंसर होगा ए, धारवाड़। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, सेलवा वनों की विशेषता है। तो सेलवा वनों की विशेषता क्या है? चौड़ी पत्ती सदा बहार। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, सामाजिक वन की और पर्यावरण पुनर्वास केंद्र भारत के निम्नलिखित में से किस नगर में अवस्थित है? तो ये अवस्थित है प्रयागराज में। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो ये पारित होता उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से सही घटते क्रम में अवस्थित है? तो सही घटते क्रम में अवस्थित है बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल और उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, सुमेलित करने के लिए, तो इसको सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर सी सही है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, माइकोराइजा एक सहजीवी संबंध है, तो यह है कवक और पौधों के मध्य का। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, विटामिनों के बारे में, विटामिनों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो विटामिन के जल में घुलनशील है, ये सही नहीं है। जल में केवल बी और सी ही घुलता है, ये वसा में घुलनशील है, तो ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर अस्सी, ये फारेनहाइट पैमाने पर 200 फारेनहाइट है, जिसका मान सेल्सियस पैमाने पर क्या होगा? तो ये होगा तिरानवे दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, सुमेलित करने के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सही सुमेलित किया गया है, इसमें मिला लीजिएगा, डी आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर बयासी है, भारत में निम्नलिखित में से किसे शिशुओं और अवयस्कों के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक योजनाओं के लिए विधि निर्माण की शक्तियां प्रदत्त की गई है? तो ये प्रदत्त की गई है केंद्र तथा राज्य दोनों सरकारों को। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, सुमेलित करने के लिए, इसको सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर होगा बी, सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पद प्रश्न चिन्ह के स्थान लेगा? तो ये लेगा 28, इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर। और क्वेश्चन नंबर पचासी में दिया है, ए बी का भाई है, बी सी का भाई है, सी डी का पति है, ई ए का पिता है, तो डी और ई में संबंध क्या होगा? बहु का। आंसर बी सही होगा इसमें। छियासी का आपका मिलाइएगा, दिसंबर का यहाँ पर उल्टा लिखा गया, तो इसी तरह इसका उल्टा हो जाएगा नवंबर, तो इसका आंसर डी होगा।
क्वेश्चन नंबर सतासी है, यदि सभी समाज सुधारक मानवतावादी हैं सत्य है तो निम्नलिखित तर्क वाक्यों में कौन सा एक सत्य है? तो इसमें एक सत्य होगा, वह है सी। इसका आंसर है कुछ मानवतावादी समाज सुधारक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, निम्नलिखित श्रेणी में एक्स का मान क्या होगा? तो एक्स का मान क्या होगा? तो इसका आंसर होगा तेरह। क्वेश्चन नंबर नवासी है, रायसीना डायलॉग जो 15 से 16 जनवरी 2020 को संपन्न हुआ का मुख्य विषय निम्नलिखित में से क्या था? तो मुख्य विषय निम्नलिखित में से क्या था? तो ये था नेविगेटिंग, इसका आंसर सी होगा, navigating the alpha century. Question number नब्बे है, विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला है। तो प्रथम भारतीय महिला है वो है कोनोरो हम्पी, आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, नीति आयोग द्वारा हाल ही में सतत विकास लक्ष्य यानी एस डी ओ इंडिया सूचकांक 2019 के अनुसार कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? इसमें कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो वह इसका आंसर होगा डी, केरल। केरल जो है प्रथम स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, निम्नलिखित में से किस देश में जनवरी 2020 में भारतीय सेना ने ऑपरेशन वनीला प्रारंभ किया? तो ऑपरेशन वनीला प्रारंभ किया था ये, इसका आंसर हो जाएगा मे मेडागास्कर में, आंसर होगा सी मेडागास्कर। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, निम्नलिखित देशों में से किस देश ने दिसंबर 2019 में जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता जापान से प्राप्त की? तो ये प्राप्त की है सऊदी अरब ने, आंसर होगा सी सऊदी अरब ने। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, तो इसको मिला लीजिएगा, इसका आंसर डी सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा जिला संतरे का सर्वाधिक उत्पादक करता है? तो ये सहारनपुर है, सहारनपुर सबसे ज्यादा संतरे उत्पादन होता है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय एवं क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान 2011 की जनगणना पर आधारित है? तो ये है महाराष्ट्र, आंसर होगा डी महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, कथन और कारण से कथन दिया इसमें भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण के अनुसार भारत में सभी कोटि के कोयले का कुल भंडारण दो सौ तिरानवे दशमलव पाँच शून्य करोड़ टन है। और आंसर दिया है इसमें, कारण दिया है, देश के कोयले के कुल प्रमाणित भंडार का आधा से अधिक दो राज्यों झारखंड और उड़ीसा में पाया जाता है। तो देखिए इसमें ए गलत है लेकिन इसमें आर सही है, तो इसका आंसर होगा डी, संतानवे का डी। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है सुमेलित करने के लिए, तो इसको मिला लीजिएगा आप लोग, इसका आंसर बता देना, इसका आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, भारत में नगरीकरण के संदर्भ में कौन सा कथन सही? 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल नगरीय जनसंख्या का 60% अधिक प्रथम श्रेणी के नगरों में निवास करती है। और इसके बाद दिया है 2011 में देश में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले तिरपन नगर सकुल थे, तो इसमें केवल दूसरा सही, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बी सही है निन्यानवे का।
क्वेश्चन नंबर सौ है, यदि दो संख्याओं का मसप और लसप क्रमशः इक्कीस और चौरासी संख्याओं का अनुपात एक संबंध चार हो तो इन दोनों संख्याओं में बड़ी संख्या कौन होगी? तो इसको छोड़ दीजिए, ये क्वेश्चन मार्क लगा के बड़ी संख्या। क्वेश्चन नंबर 101 है, देश के बड़े राज्यों के समूह में भारत के किस राज्य ने वर्ष 2019 में सुशासन सूचकांक में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो वो प्राप्त किया है तमिलनाडु ने। आंसर होगा इसका बी, तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर 102 है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस में प्रति 100 बालिकाओं यानी शून्य से 6 वर्ष की संख्या पर बालकों की संख्या सर्वाधिक है? तो वह है पश्चिम बंगाल के। आंसर होगा डी, पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर 103 है, शरीर की सतह से स्वेदन यानी पसीना बहना द्वारा जल की हानि निर्भर करती है। तो ये निर्भर करती है केवल वातावरण के ताप पर, केवल वातावरण की नमी पर, यानी इसके इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों पर। क्वेश्चन नंबर 104 है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे में सूक्ष्म पोषक नहीं है? तो वह तत्व है मैग्नीशियम। आंसर होगा डी, मैग्नीशियम। क्वेश्चन नंबर 105 है, हीमोग्लोबिन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो वह सही नहीं है मधुमेह। क्वेश्चन नंबर 107 है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस कर्तव्य को मौलिक कर्तव्य के रूप में निर्धारित किया गया है? तो ये निर्धारित किया गया है मौलिक कर्तव्य को देश की रक्षा, देश की रक्षा करना, आयकर अदा करना और हमारी सांस्कृतिक गौरवशाली परंपरा का परीक्षण करना। एक दो तीन नहीं होगा इसमें, और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना चार, यानी एक तीन चार इसमें सही हो गया। एक सौ सात का आंसर डी। क्वेश्चन नंबर 108 है, पंचायती राज पर गठित निम्नलिखित समितियों का कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से उत्तर का सही का उत्तर चयन कीजिए। तो 108 का हो जाएगा आंसर सी, सही क्रम से ये। क्वेश्चन नंबर 109 है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के मध्य वित्तीय संबंधों की विवरण प्रस्तुत करता है? तो वह प्रस्तुत करता है भाग बारह। एक सौ नौ का आंसर होगा सी, भाग बारह। चलिए कुछ मैथ के सवाल है इसमें। 110 का आंसर देख लीजिए, इसका सी होगा तिहत्तर। और 111 का देखिए, 111 का आंसर होगा इसमें सी क्यू आर एस यू. और 112 का आंसर होगा इसमें बृहस्पतिवार, 112 का बी होगा बृहस्पतिवार। और 113, तो 113 का होगा इसमें 27 भरना पड़ेगा, इसमें 27 आएगा यहाँ पर जो खाली स्थान है।
क्वेश्चन नंबर 114 है, इसका देख लीजिए आंसर। 114 का आंसर होगा 35 वर्ष, यानी डी इसमें सही है। और 115 का आंसर होगा 50 अंश, यानी सी सही है। और 116 का आंसर होगा अप्रत्यक्ष करों को प्रतिगामी कर व्यवस्था क्यों कहा जाता है, तो ये कहा जाता है ये सभी आय समूहों पर समान दर पर लगाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 देखिए, भारतीय संविधान के चौहत्तरवें संशोधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें जो है इसका आंसर ये सही है, इसमें 1 2 3 सब सही है, इसमें चौथा इसमें नहीं है। क्वेश्चन नंबर 118 है सुमेलित करने के लिए, तो इसका आंसर होगा सी, क्रम से मिलाया गया ये, इसको मिला लीजिएगा, सी आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर 119 है, कथन और कारण से कथन दिया है भारत में मंत्री परिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी है। कारण दिया है लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनने की पात्रता रखते हैं। अब देखिए इसमें ए गलत है लेकिन आर सही है, तो इसका आंसर होगा डी, 119 का डी। 120 है तो इसको हल करेंगे तो इसका आंसर ए आएगा, दो सही है इसमें। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए, केवल दो क्वेश्चन इसमें जो है कंफ्यूज में मिला है और बाकी के आंसर आपको मिल गया होगा। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।